नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। अब विधानसभा चुनाव आते ही चुनावी सरगर्मियां धीरे धीरे बढ़ रही हैं। इसको लेकर पक्ष और विपक्ष दोनों ही जनता पर हावी हैं। एक तरफ जहां bharatiya janata party प्रबुद्ध सम्मेलन कर रही है, तो वहीं सपा भी पीछे नहीं है। इसी क्रम में Samajwadi party में मंत्री रह चुके डॉक्टर शिव प्रताप यादव ने भी बलरामपुर के विधानसभा गैसड़ी से अपना ताल ठोक दी है। वहीं जहां पूर्व मंत्री डॉक्टर शिव प्रताप यादव जनता के दिलों में राज करने वाले हैं, तो सपा के कद्दावर नेता भी माने जाते हैं। साथ ही साथ में पूर्वांचल के सपा पार्टी के एक योद्धा के रूप में भी माने जाते हैं। इनका चुनावी सफर बलरामपुर से ही शुरू हुआ है। ये बलरामपुर शहर में स्थित एम एल के पी जी कॉलेज में प्रोफेसर भी हैं। शिक्षा के क्षेत्र में रहते हुए भी राजनीति में जो मिसाल इन्होंने कायम की है, एक सोचनीय विषय है। आज इसी क्रम में prime tv चैनल से खास बातचीत करने के लिए मौजूद है पूर्व स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर शिव प्रताप यादव, जो देंगे prime tv चैनल के सवालों का जवाब। तो कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब देने के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं पूर्व स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर शिव प्रताप यादव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम आपसे कई सवाल करने वाले हैं, लेकिन सबसे पहले और सबसे बड़ा सवाल कि कैसा है उत्तर प्रदेश का हाल?
खराब है। यहाँ पर किसान मारे जा रहे हैं, गरीब मारे जा रहे हैं और सरकारी भाजपा सरकार के जो है संरक्षण में अपराधी बिल्कुल निर्द्वंद है। और चाहे हाथरस कांड देख लीजिए, चाहे वो यहाँ lakhimpur खीरी में किसानों के ऊपर स्वास्थ्य राज जो है गृह राज्य मंत्री भारत सरकार के बेटे ने उनके इशारे पर मंत्री किसानों के ऊपर शांतिपूर्वक धरना देते उनके ऊपर जो है गाड़ी चला दिया, चढ़वा दिया, कुचल दिया, जैसे कुत्ता बिल्ली को कुचला जाता है। तो सरकार देखिए, गोरखपुर में व्यापारी के होटल में पुलिस ने हत्या कर दी।
आवाज ठीक नहीं आ रही है, हम आपसे फिर से संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं। तो जिस तरह से उत्तर प्रदेश में राजनीति देखने को मिल रही है और कई ऐसे सवाल भी हैं जो कई बार चुनाव के टाइम पे उठते हैं कि क्या पहले की सरकार सही थी या इस वक्त की सरकार ठीक है, क्या पहले जिस तरह से अपराध होते थे उसमें अब कमी आई है या और बढ़ गए हैं। तो ऐसे तमाम सवाल हैं जो आज हम करेंगे डॉक्टर शिव प्रताप यादव से, जो पूर्व मंत्री रह चुके हैं, सपा के कार्यकाल में स्वास्थ्य मंत्री रह चुके हैं और सपा हर एक मुद्दे को विपक्ष के तौर पर प्रमुखता से उठाती भी रही है और जिस तरह का माहौल इस वक्त उत्तर प्रदेश में है उसको लेकर हम कई सवाल करेंगे। आज कई सवालों का जवाब हमें आज मिलने जा रहा है। और एक बार फिर हमारे साथ जुड़ चुके हैं सपा के पूर्व मंत्री। तो सर, आपकी बात हम कंटिन्यू करना चाहेंगे, जो भी आप कह रहे थे पहले उसे पूरा करते हैं।
ये उत्तर प्रदेश की हालात बहुत ही खराब है।
जी।
यहाँ पर जंगल राज है, कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज नहीं है। गोरखपुर में देखिए व्यापारी के होटल में दरोगा ने इंस्पेक्टर।
होटल में दरोगा ने, इंस्पेक्टर ने वसूली वसूली के चक्कर में वसूली के लिए जो है उसकी हत्या कर दिया। और सरकार उसको छिपाने के लिए A D G law and order कहते हैं कि वो दुर्घटना हुआ, गिर गया, गिर के मर गया। यही हाथरस में पहुंच गए थे A D G law and order. ये जो है कहा कि नहीं बलात्कार नहीं हुआ दलित बेटी के साथ, बाद में पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आया बलात्कार हुआ था। और यही गोरख यहाँ पर पहुंच गए लखीमपुर खीरी में A D G law and order Prashant Kumar ji, और कहा जो है किसान ने उपद्रव किया था और जो है भगदड़ में मौत हो गई।
जी
तो ये A D G law and order law and order maintain करने के लिए है कि सरकार के जो जो कुकर्म है, सरकार में जो अराजकता है उसको छिपाने के लिए बैठे हुए हैं।
जी।
तो कानून व्यवस्था कैसे ठीक होगा जब रक्षक ही भक्षक बन गए।
जिस तरह से सरकार में सब कुछ ठीक नहीं है, कई ऐसे मुद्दे हैं जिसमें सवाल खड़े हो रहे हैं। वहीं हम अगर बात करें लखीमपुर खीरी की तो उस पर क्या कहेंगे, क्यों विपक्ष को जाने से रोका जा रहा है? विपक्ष को अगर रोक दिया जाएगा तो वो अपना काम सही से कैसे करेगा?
देखिए, ये सरकार शुरू से जवान पे ताला, कलम पे ताला, विपक्ष के आंदोलन पे ताला, किसानों के आंदोलन पे ताला। अगर कोई शांतिपूर्वक धरना दे रहा है उसके ऊपर जो है गोली चला देना, उनके ऊपर बौछार कर देना। यही लखीमपुर खीरी में हम राजनीति में है, अगर कोई अत्याचार अन्याय हो रहा है, अगर हत्या हो रही है और सत्ता के संरक्षण में सत्ता के लोग, भाजपा के नेता, भाजपा के मंत्री अगर जो है हत्या कर, करवा रहे हैं तो विपक्ष को अधिकार है।
जी जी।
लोकतंत्र में विपक्ष बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने संविधान में दिया है, अगर अगर लोकतंत्र अगर जो है आंदोलन नहीं होता तो हमारा देश आजाद नहीं होता। ये गांधी जी गांधी जी से सीखना चाहिए, जिन्हें गोडसे के पुजारी हैं।
जी।
इसलिए जो है लोकतंत्र में ये जो है सबको अधिकार है विरोध प्रदर्शन करने का और जाने का, कहीं अगर कोई घटना हो जाती है।
जी जी शिव प्रताप जी, ये भी कहा जा रहा है सरकार की तरफ से कि विपक्ष को इसलिए रोका जा रहा है ताकि माहौल ना खराब हो।
जी
जब विपक्ष लखीमपुर खीरी जाएगा तो वहां पे माहौल बिगड़ जाएगा। आपका क्या कहना है?
देखिए, सरकार खुद ही माहौल खराब कर रही है। विपक्ष के जाने से लोग शांति होंगे उनके, हम क्या हमको अधिकार नहीं कि कोई मौत के घाट उतार दिया गया है सरकारी तंत्र द्वारा, तो उसके शोक संतप्त परिवार से मिलने के लिए हमको अधिकार नहीं है। और ये भाजपा के लोग जो है, ये सरकार में बैठे लोग हैं। और मोदी जी अभी कल आए थे प्रधानमंत्री जी लखनऊ में, उन्होंने एक शब्द भी जो है संवेदना का या सांत्वना का या शोक जो है परिवार को नहीं दिया, शोक व्यक्त नहीं किया।
जी
अजीब हालत है देश में, ये क्या हो रहा है? जो लोग, अगर कोई विपक्ष के लोग या कोई विरोध करता है गलत कामों का तो कहते हैं ये देशद्रोही है और देशभक्त यही है।
जी
भाजपा के लोग देशभक्त हैं, रेलवे बेच रहे हैं, ये जो है बी एस एन एल कंपनी बेच रहे हैं, एयर इंडिया बेच रहे हैं, सारा कुछ बेच रहे हैं। और किसानों के जमीन भी बेचने के लिए काला कृषि कानून ला दिए हैं। अगर किसान दस महीने से दिल्ली के बॉर्डर पे बैठा हुआ है, सात आठ सौ किसान मर गए, जाड़ा गर्मी बरसात सब झेल लिया, और जो है फिर भी सरकार जो है संवेदना के दो शब्द नहीं व्यक्त कर रही है, किसानों से बात नहीं कर रही है।
जी जी
तो अगर किसान आंदोलन कर रहा है तो उसका अधिकार है। और आज गांधी जी जिंदा होते क्या चंपारण, अंग्रेजों ने भी चंपारण जाने से नहीं रोका था। और ये सरकार तो काला जो है, काले जो है जनरल डायर बन गई है, जलियांवाला बाग लखीमपुर खीरी को बना दिया है।
जी।
तो काले गोरे अंग्रेज चले गए और काले अंग्रेजों को भी, जैसे वो आधी रात को भागे थे दो हज़ार चौबीस में और उसके पहले दो हज़ार बाईस में, ये जो है जिस दिन काउंटिंग होगी आधी रात को भाजपा वाले भाग जाएंगे।
जी जी सर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि सपा का जो कार्यकाल था और जो bjp का कार्यकाल है, इसमें कितना अंतर है? अगर उस वक्त इस तरह के अपराध होते थे, हत्याएं होती थी, तो उस वक्त कैसा माहौल रहता था और किस तरह से कार्रवाई की जाती थी?
देखिए, हमारी सरकार में आगरा एक्सप्रेस वे बना माननीय akhilesh yadav जी के निर्देश पर, वहां पर एक भी किसान ने आंदोलन नहीं किया गया, सबको पर्याप्त मुआवजा मिला। हमारी सरकार में इतने विकास के काम हुए और एक भी किसान आंदोलन नहीं हुआ। किसानों का रेट भी बढ़ाया गया, इसके अलावा भुगतान भी कराया गया, कोई भी आंदोलन नहीं हुआ। तो ये फर्क है। और हमारी सरकार में केवल विकास हो रहा था, सबको सम्मान हो रहा था।
जी।
सोशल सेक्टर में देखिए, समाजवादी पेंशन योजना छप्पन लाख दिया गया, स्टूडेंट्स को जो है अस्सी अठारह लाख लैपटॉप फ्री में दिया गया, आगरा एक्सप्रेसवे बना, लखनऊ में मेट्रो रेलवे बना, इसके अलावा जो है एशिया का सबसे बड़ा जो है पार्क टेंशन मिश्रा पार्क बना, इकाना स्टेडियम बना, और लखनऊ में लोहिया इंस्टीट्यूट बना, और मेडिकल कॉलेज में सौ बेड का शताब्दी हॉस्पिटल बना।
जी।
और यही नहीं, पूरे एक सौ आठ एम्बुलेंस, एक सौ दो एम्बुलेंस सेवा दिया गया, हंड्रेड डायल दिया गया पुलिस का। ये सरकार बता दे केवल क्या है, हमारे जो काम हुए हैं, जो हमारा माननीय akhilesh yadav जी के जो सरकार में जो काम हुआ कार्यकाल में, उसका ये फीता काट रहे हैं। ये पहली सरकार है भाजपा सरकार जो उद्घाटन के ऊपर उद्घाटन कर रही है।
जी
और इन्होंने केवल इनकी सरकार, इनका विकास केवल जो है अखबारों के विज्ञापन में है, केवल मीडिया के विज्ञापन में है।
जी।
बताइए, ऐसी कोई सरकार है कि इन्होंने विकास का काम जो पश्चिम बंगाल में फ्लाईओवर था उसको दिखा दिया यूपी में, और अमेरिका में जो एक कारखाना था उसको दिखा दिया यूपी में, और विज्ञापन जारी कर दिया। सारे इनके विकास काम केवल मीडिया में है, गोदी मीडिया में है, विज्ञापन के जरिए, और धरातल में कुछ नहीं है। और धरातल में ये है कि आज देखिए, धरातल में ये है कि इनका देखिए, ये ये कहते हैं हमारा ड्रीम प्रोजेक्ट है गौशाला।
जी।
एक भी पूरे प्रदेश में कोई गौशाला नहीं चल रहा है। गौशालाओं में जो है गायों की हत्या हो रही, गाय जो है मर रही है, पानी नहीं मिल रहा है। ये इनका है।
जी।
इन्होंने कहा हमने शौचालय बना दिया गांव गांव, नब्बे परसेंट शौचालय बंद है।
जी
आपने उनका पानी व्यवस्था ना कुछ व्यवस्था है, केवल ओ डी एफ कर दिया, केवल हवा हवाई ये सरकार काम कर रही है।
जी। किसानों के मुद्दे पे भी हम आपसे बात करना चाहेंगे।
जमीन ये ऑक्सीजन देखिए कोरोना काल में
जिस तरह से किसान एक साल करीब से मौजूदा समय से प्रदर्शनरत हैं और सपा लगातार उन्हें समर्थन दे रही है, तो अगर आपकी सरकार बन जाती है तो उनका किस तरह से आगे बढ़ाया जाएगा, अगर उनकी जो मांगे उसको किस तरह से पूरा किया जाएगा?
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय akhilesh yadav जी ने कहा है कि दो हज़ार में बाईस में हमारी सरकार बनने जा रही है और सरकार बनते ही हम जो है किसी कानून को लागू नहीं होने देंगे उत्तर प्रदेश में, और जो है किसानों के जो गन्ने के रेट है भुगतान कराएंगे।
जी।
इसके अलावा किसानों के लिए जो किसान पेंशन योजना, किसानों के लिए बहुत काम हमारी सरकार ने, किसान बीमा दुर्घटना योजना पांच लाख दिया गया था और चुनाव में यह था कि सात लाख किया जाएगा, हमारा जो वादा किया था वो भी बंद कर दिए। तो ये सरकार तो किसान विरोधी है। हमारी सरकार देखिए, जब नेताजी मुख्यमंत्री थे या माननीय akhilesh yadav जी बने तो हमारी सरकार ने यहाँ हमारे बल बलरामपुर जनपद की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर जो है दो चीनी मिल बनाए गए थे, बजाज चीनी मिल, इटई मैदा चीनी मिल, दो दो चीनी मिल बनाया गया था।
जी। जी।
और ये सरकार जो है गन्ने के भुगतान नहीं करवा पा रही बजाज चीनी मिल से।
जी।
तो इस तरीके से हमारी सरकार आ गई तो किसानों की जितनी भी मांग है, कभी किसान आंदोलन हमारी सरकार में हुआ ही नहीं, इनको पर्याप्त मुआवजा दिया गया।
जी।
और इनकी मंडियां मंडियां सबसे ज्यादा हमारे माननीय akhilesh yadav जी के सरकार में बनी है, सबसे ज्यादा मंडियां बनी है, मंडियां बनाई जाएंगी। किसानों का जो फसल है उसकी खरीद के लिए एम एस पी पे खरीद के लिए व्यवस्था की जाएगी और किसानों के जो है जो भी जो सब्सिडी है उसको दिया जाएगा।
जी शिव प्रताप जी, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि सपा के दो हज़ार बाईस के मुद्दे क्या है चुनावी?
देखिए, हमारे मुद्दे हैं बेरोजगारी, जो भीषण बेरोजगारी है उसके लिए बेरोजगारों को रोजगार देना।
जी
इसलिए हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा है सरकार बनते ही पहले कैबिनेट बैठक में दस लाख बेरोजगारों को नौकरी दी जाएगी। हमारा मुद्दा है जो है महिलाओं का सम्मान, महिलाओं की सुरक्षा। हमारा मुद्दा है जो हमारे छात्र हैं, जो नौजवान हैं, उनका जो है बौद्धिक स्तर बढ़े, उनको लैपटॉप दिया जाएगा। ये सरकार ने जो फीस बेतहाशा बढ़ा दिया है, मेडिकल चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे इंजीनियरिंग पढ़ाई हो, चाहे एम बी ए की पढ़ाई हो, सब में बढ़ा दिया है, उसको हम कम करेंगे।
जी।
और बच्चों के लिए जो है जो फ्री एजुकेशन की व्यवस्था किया जाएगा, और खासकर महिलाओं के लिए। और इसके अलावा हमारी जो सरकार है एक भ्रष्टाचार मुक्त होगी।
जी
ये सरकार में नंबर थाने से लेकर, हम तो जमीनी काम करते हैं, थाने, ब्लॉक, तहसील, जिला सारे लूट के अड्डे बन गए। पुलिस जो है सुरक्षा के नाम पर वसूली कर रही है। थाने पे कोई जाता है तो उसकी एफ I R नहीं होती है, बिना पैसे के एफ I R नहीं दर्ज की जाती है। और भ्रष्टाचार चरम पे है। सारा विकास का पैसा इन्होंने लूट लिया भाजपा के लोगों ने।
जी।
जो गड्ढा मुक्त का नारा दे रहे हैं, गड्ढा मुक्त के नाम पर इन्होंने अरबों खरबों हजारों करोड़ रुपया इन्होंने फर्जी भुगतान करा लिया और सड़कें गड्ढे के गड्ढे। अब तो सड़क में गड्ढा नहीं बल्कि गड्ढे में सड़कें हो गई हैं। और इसके अलावा इन्होंने कोरोना काल में ऑक्सीजन नहीं दे पाए, वो भी हमारा मुद्दा होगा।
जी।
हमारी देखिए सरकार थी, स्वास्थ्य क्षेत्र में जितना काम हमारी सरकार ने किया है, माननीय akhilesh yadav जी ने किया है, वो किसी सरकार ने नहीं किया है।
जी
हमारे बलरामपुर में उदाहरण दे रहा हूँ, यहाँ पर जो है ट्रामा सेंटर बना, ये उद्घाटन नहीं कर पा रहे हैं।
जी।
हमारी सरकार में जो है सीबी नाट मशीन लगाया गया, ऑटो एनालाइजर लगाया गया, डिजिटल एक्सरे मशीन लगाया गया, पोस्ट पोस्टमार्टम हाउस चलाया गया। इसके अलावा हमारी सरकार सरकार में बर्न यूनिट बनाया गया जिला अस्पताल में, और प्लास्टिक सर्जरी यूनिट बनाया गया।
जी शिव प्रताप जी, जिस तरह से आप ये बात बता रहे हैं तो वहां से ये पूछना चाहेंगे कि सपा जिस हालत में छोड़कर आई थी, क्या उसी हालत में अभी भी राज्य है या उससे हालत ऊपर नीचे हुई है?
नहीं नहीं, हमारी सरकार में जो छोड़ कर गए थे उससे बदतर हालात इन्होंने कर दिया है। अब ये मैं बता रहा हूँ, स्वास्थ्य में हमने जो है बर्न यूनिट बनाया, ट्रामा सेंटर हमारी सरकार ने बनाया, ये ये वहां पर संचालन नहीं करा पाए।
जी।
हालत इन्होंने, इनका तो ये हालत है, एक सौ आठ दो और एक सौ दो एम्बुलेंस जो सेवा दिया था हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav जी ने, उसको भी ये ये जो है टायर ट्यूब नहीं बदलवा पा रहे हैं, डीजल का पैसा नहीं है।
जी।
बदतर हालत ये है, बदतर हालत है कि सड़कें बिल्कुल जो बनवाया गया था टूट गई है, जर्जर हो गई है, उसका रिपेयरिंग नहीं करा पा रहे हैं। इसके अलावा जो जो एजुकेशन सिस्टम है पूरा इसको इन्होंने बदहाल कर दिया, पूरा शिक्षा व्यवस्था व्यवस्था को खत्म कर दिया है इन्होंने। और जो है जिस तरीके से जो हमारी सरकार में जो विकास काम हुआ था वही के वही पड़ा हुआ है और उससे भी बदतर हालत हो गई है।
जी। जी।
यहाँ तक जो बिजली ऊर्जा विभाग में जो हमारी सरकार में जितना कारखाने लगाकर बिजली प्रोडक्शन किया गया था, उससे एक यूनिट भी इन्होंने पैदा नहीं, प्रोडक्शन नहीं बढ़ाया।
जी।
और जो ट्रांसमिशन लाइन थी हमारी सरकार में बनी थी, हमारी सरकार में जो है विद्युत उपकेंद्र जो है सैकड़ों विद्युत उपकेंद्र बने थे। आज आज जो है उसी पे ये ये बिजली व्यवस्था नहीं सुधार पा रहे, ये सप्लाई सप्लाई नहीं दे पा रहे हैं। और भागते हैं कि हम चौबीस घंटा सप्लाई दे दिया, गांव में पाँच छह घंटे से ज्यादा बिजली नहीं जा रही है, पूरा बदहाल है जो है। और बिजली के रेट सबसे ज्यादा महंगा हमारे उत्तर प्रदेश में है, सबसे ज्यादा महंगा उत्तर प्रदेश में बिजली ये दे रहे हैं।
तो अगर आपकी सरकार बनती है तो क्या आप बिजली के दामों को कम करेंगे?
बिल्कुल हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा है कि जो है बिजली के रेट को कम किया जाएगा और जो बिजली के जो व्यवस्था है उसको सुधारा जाएगा, सप्लाई व्यवस्था को सुधारा जाएगा और जो कारखाने बिजली के जो है वो भी बढ़ाया जाएगा और सोलर लाइट सोलर सोलर जो है ऊर्जा का जी।
जी। शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में कैसे काम करेगी सपा? शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में कैसे काम करेगी सपा आने वाले समय में अगर सरकार बनती है तो?
देखिए हमारी सरकार बनती है, स्वास्थ्य में हमने भलाई किया।
जी।
देखिए लोहिया इंस्टीट्यूट लखनऊ में बनाया गया, जिलों जिलों में जो है ट्रामा सेंटर बनाया गया और जिलों जिलों में ऑटो एनालाइजर मशीन और जितने भी व्यवस्था एक सौ आठ एम्बुलेंस सेवा, एक सौ दो एम्बुलेंस सेवा दिया गया।
जी।
स्वास्थ्य विभाग में अगर गिना जाए बहुत समय लगेगा। और शिक्षा के क्षेत्र में देखिए हमारी सरकार जब माननीय नेताजी मुख्यमंत्री थे या माननीय akhilesh yadav जी, असेवित ब्लॉक योजना के अंदर सभी ब्लॉकों में दो तीन जो है कन्या इंटर कॉलेज बनाए गए, महिला महाविद्यालय बनाया गया।
जी।
इसके अलावा जो है कन्या विद्याधन दिया गया, जो लड़कियां थी उनको जो है तीस हजार रुपया कन्या विद्याधन दिया गया, अठारह लाख लाख लैपटॉप फ्री में बांट दिया गया।
जी।
और हमारे akhilesh yadav जी ने कहा है कि सरकार बनेगी तो कम से कम एक करोड़ लैपटॉप हम फ्री में देंगे, जिससे बौद्धिक स्तर बढ़े।
जी।
आज ये सरकार डिजिटल इंडिया डिजिटल इंडिया की बात करती है, क्या किया इन्होंने?
बिल्कुल।
इन्होंने कोई काम किया? इंटरनेट सेवा, ये तो ये तो जो है अडानी अंबानी के चक्कर में और उनको जो है जियो, जो अंबानी का जो है जियो है उसको बढ़ावा देने के लिए बी एस एन एल को खत्म कर दिया इन्होंने।
जी। शिव प्रताप जी, कोरोना का भी बहुत प्रभाव पड़ा है देश दुनिया पर और शिक्षा पर भी, तो इस पे क्या कहेंगे, किस तरह से शिक्षा को बहाल किया जा सकता है कोरोना के समय में जिस तरह से यूपी संभला है, तो क्या, क्या आप काम से संतुष्ट हैं?
इन्होंने जो है पूरी का काम। देखिए यूपी संभला नहीं है, बल्कि कोरोना जो है लहर खत्म हो गई है। यूपी में तो कोरोना काल में ये ऑक्सीजन नहीं दे पाए, ये दवा नहीं दे पाए, बेड नहीं दे पाए, छोड़ दिया जनता को मरने के लिए।
जी।
गांव गांव लोग मरे, अगर काउंट किया जाए तो करोड़ों लोग मरे उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश में। और ये छिपा रहे हैं, यहाँ तक कि लाशें जो गंगा में तैर रही थी, हजारों लाशें, ये और जो है कब्रिस्तान और शमशान भूमि पर लाइन लगी थी, टोकन में पाँच पाँच घंटा वेटिंग लिस्ट था, तब जाकर उनका दाह संस्कार हुआ। ये क्या बात कर रहे हैं? अगर एक सौ आठ एक सौ दो एम्बुलेंस सेवा हमारी सरकार की ना होती तो जो है और भी बदतर हालत होती। जो हमारी सरकार ने जो स्वास्थ्य में जो लोहिया इंस्टीट्यूट बनवाया गया, इसके अलावा जिलों जिलों में हॉस्पिटल बनवाया गया, तमाम हमारे सरकार में तमाम आप हम गिराएंगे तो समय लगेगा, दो सौ बेड का, तीन सौ बेड का तमाम जिलों में जो है हॉस्पिटल बनाए गए थे हमारी सरकार में, वही काम आई, वरना ये तो कुछ नहीं कर पाए।
जी।
ये तो सरकार बनी है जो है, ये तो कोरोना में ऑक्सीजन नहीं दे पाए और सरकार बनी थी, आप याद कीजिए कि गोरखपुर में मेडिकल कॉलेज में जो है छह सौ बच्चे ऑक्सीजन के बिना जो है मर गए थे, तड़प तड़प के मर गए थे।
जी
तो वहीं से इनकी शुरुआत हो गई थी स्वास्थ्य व्यवस्था की बदहाली का।
जी
और एक डॉक्टर जिसने मदद किया था, उस डॉक्टर को इन्होंने जेल भेज दिया, ऐसे लगा दिया, तो सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ा उस डॉक्टर को, डॉक्टर अलीम या क्या नाम है।
जी
तो इस तरीके से ये सरकार जो है केवल केवल पुलिस के बल पर जो है आवाज दबाना चाहती है। यहाँ तक कि अगर कोरोना काल में अगर कोई कह दिया किसी अस्पताल में कि यहाँ पर ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, तो तुरंत उसके ऊपर एफ I R करके जेल भेजा गया। ये ये तानाशाही, हिटलरशाही, इन्होंने ये भी किया कि जो है अगर ऑक्सीजन जरूरत है तो पहले सी एम ओ से परमिशन लीजिए, तब तक वो मर जाए।
जी,
ये हालत है। ये तो तुगलकी फरमान है। ये तो जैसे एक बार भिश्ती हुआ था राजा, तो उसने चमड़े सिक्का चला दिया था। तो ये भाजपा, ये योगी सरकार, मोदी जी, ये ये जो है चमड़े सिक्का चला रहे हैं और जो है ये सिक्का जो है पुलिस के द्वारा चला रहे हैं। और इसकी सपा सरकार आएगी, जिन्होंने ऐसा हरकत किया है, जांच कराकर उनको भी जेल में डाला जाएगा।
जी। शिव प्रताप जी, जिस तरह से bjp ने वादा किया था नौकरी देने का, रोजगार देने का, और ये भी कहा जाता है कि साढ़े चार साल में साढ़े चार लाख रोजगार दिए गए हैं, इसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, मोदी जी ने कहा था दो करोड़ नौकरी हर साल देंगे।
जी।
दो हज़ार चौदह में सात साल हो गया, चौदह करोड़ नौकरी मिलने के बजाय पंद्रह करोड़ नौकरियां समाप्त हो गई सरकार में। और जब बेरोजगार नौकरी मांगता है तो ये कहते हैं कटोरा जो है पकौड़ा बेचो। आप देखिए मोदी जी के जो जन्मदिन था उस दिन बेरोजगारी दिवस मनाया गया, पूरे पूरे ट्रेंड आपने देखा होगा पूरा हुआ था, बेरोजगारी दिवस मनाया गया।
जी।
कहाँ नौकरी है? ये ये रेलवे जब बेच रहे हैं, रेलवे सबसे बड़ा सेक्टर है नौकरी देने का, उसको बेच रहे हैं। बी एस एन एल, एयर India बेच दिया, सारा तो बेच दिया, सब निजीकरण कर रहे हैं, कहाँ से नौकरी आ जाएगी? ये आरक्षण खत्म कर रहे हैं। ये तो ये तो जो है बेरोजगारों को बेरोजगारों को जो है ये जो है चाहते हैं बेरोजगारी जो है बढ़े और लोग लोग कटोरा लेकर जो आ जाए और उनको जो है सस्ता, उनको फ्री में चावल और गेहूं दे दिया जाए सड़ा सड़ा, और उसके बाद में बीमारी भी फैले और लोग जाने हमारा पेट भर गया है। तो इस तरीके से ये सरकार जो जुमलेबाजी कर रही है, कोई नौकरी नहीं दिया। हाँ, एक नौकरी योगी बाबा ने दिया है कि यार उत्तर प्रदेश में लाखों करोड़ों जो जनता है वो वो जो है छुट्टा जानवर की रखवाली कर रही फसल की, पूरा फसल नष्ट हो रहा है।
जी।
कोई खेत में बैठा रखवाली कर रहा है, कोई जो है मेड़ पे रखवाली कर रहा है, कोई सड़क पे, कोई मचान पे, पूरा काम इन्होंने लगा दिया है, किसानों को धंधा दे दिया है। यही एक काम दिया है रोजगार, और बाकी सब बेरोजगार दिया है।
जितने भी शिक्षक इस वक्त प्रदर्शन कर रहे हैं उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है, तो क्या सपा उनकी सुनवाई करेगी अगर सरकार बनती है तो?
देखिए सपा ने किया था, देखिए सपा ने एक लाख छिहत्तर हजार जो है शिक्षा मित्रों को जो है शिक्षा मित्रों को अध्यापक बनाया था, सहायक अध्यापक बनाया था, वो इन्होंने समाप्त कर दिया। और जो है हमारी सरकार में जो है करीब डेढ़ लाख जो शिक्षकों की भर्ती हुई थी वो भी इन्होंने जो है रोक दिया।
जी।
कहीं उनहत्तर हजार अभी शिक्षक भर्ती का मामला चार साल हो गया नहीं निपटा पा रहे। बेईमानी इन्होंने किया है, आरक्षण में घोटाला किया है, इसलिए कोर्ट ने रोक लगा दिया है। तो हमारी सरकार आ गई आएगी तो जो है सारे घोटाले की जांच कराया जाएगा और शिक्षक भर्ती भी किया जाएगा और शिक्षा मित्रों को फिर से जो है सहायक अध्यापक बनाकर उनको बहाल किया जाएगा।
जी।
और एजुकेशन में जो है स्वास्थ्य जो हमारा शिक्षा व्यवस्था को सुदृढ़ किया जाएगा, जो फीस उन्होंने बढ़ा दिया था तो उसको जो है वापस किया जाएगा और जो छात्र संघ है उसको बहाल किया जाएगा।
जी, जिस तरह से सपा ने बात कही है, सपा प्रमुख ने यह भी कहा है कि किसानों को, डॉक्टरों को और कई लोग ऐसे भी हैं जो मुद्दा इस वक्त गर्म है, उन लोगों को, पत्रकारों को टिकट दिया जाएगा, तो इससे चुनाव पर कितना असर पड़ सकता है?
देखिए ऐसा है, आ, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जो है सारा सर्वे करा रहे और वो पूरा जो है मॉनिटरिंग करके और वो सोच समझ के ऐसे लोगों को टिकट देंगे जो समाज में जिनकी छवि अच्छी हो और जो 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 है हमारे सरकार बनने के बाद में जनता की सेवा करें।
जी।
क्योंकि हम सेवा हमारा मानना है, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी के सिपाही है, माननीय नेताजी मुलायम सिंह यादव जी के सिपाही है। हमारा मानना है कि सेवा ही ना मंदिर में, ना मस्जिद में, ना गिरजाघर के पास में, ढूंढ लो बंदे राम मिलेंगे गरीबों के भूख और प्यास में।
जी।
गरीबों की भूख और प्यास मिटाना, गरीबों के जो है आंसू को पोसना, उनके चेहरे पर खुशहाली लाना, जो अंतिम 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 जो है पूरी जो है लाइन पे बैठा हुआ इंसान है उसके जो है चेहरे पे हंसी यही जो है समाजवादियों का जो है जो है संकल्प है।
जी जी
और निश्चित तौर पर दो हज़ार बाईस में हम आ रहे हैं, माननीय akhilesh yadav जी मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं और उत्तर प्रदेश जो है उत्तम
और सारी जनता खुशहाल होगी।
जी। आखिरी सवाल हम आपसे ये भी पूछना चाहेंगे शिव प्रताप जी कि सपा विजय यात्रा निकाल रही है तो कितनी सीटों पर विजय प्राप्त करने का अनुमान है सपा का?
देखिए आज के डेट में मैं आपसे बता रहा हूँ मैडम, मैं तो रोजाना आप देख रहे होंगे, रोजाना मैं जो है गाँव गाँव सब जा रहा हूँ।
जी। जी।
जिस तरीके से मैं अपने जिले की बात कर रहा हूँ, बलरामपुर जिले की चारों सीट samajwadi party जीतने जा रही है।
जी।
और उत्तर प्रदेश में जिस तरीके लहर चल रही है, samajwadi party आज के डेट में तीन सौ पचास प्लस सीटें मिलेंगी और चुनाव आते आते जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा है चार सौ तक भी पहुंच सकती है।
जी, तो आपको चार सौ सीटों की उम्मीद है?
अब बिल्कुल उम्मीद है, पूरा लहर है,
जी, तो सर जी, तो कौन सा ऐसा मुद्दा है जिसपे जनता आपको पसंद करेगी और भरपूर वोट देगी?
भाजपा के तंबू उखड़ गए हैं।
कौन सी ऐसी चीज को लेके चल रहे हैं?
देखिए हम देखिए जो हमने कहा तो बेरोजगारों को नौकरी देंगे और जो है किसानों को जो है उनका फसल का जो है लाभकारी मूल्य देंगे और शिक्षा क्षेत्र में जो हमारे नौजवान हैं जिनकी फीस बढ़ा दी उसको कम करेंगे, स्वास्थ्य व्यवस्था को सुधारेंगे, कानून व्यवस्था को सुधारेंगे और विकास करके उत्तम प्रदेश बनाएंगे
जी। जी। जी, तो कई मुद्दे हैं आपके।
और रोजगार के अवसर देंगे।
जी, तो विकास का मुद्दा प्रखरता से है।
जी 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 हाँ, विकास का मुद्दा हमने किया है, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने किया है, जिसकी तारीफ अमेरिका अमेरिका तक अमेरिका तक में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में भी जो है सम्मानित किया गया है हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को, विकास के लेकर, कुंभ मेला को लेकर।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत जी, तो बहुत सारे मुद्दे हैं जिसको लेकर आप चल रहे हैं। जी जी।
और ये तो इनके सरकार में साधु संत भी मारे जा रहे हैं।
जी।
अभी देखिए महान अखाड़ा परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है महंत जो है नरेंद्र गिरी जी की हत्या हो गई।
जी।
चार साल में पांच साल में करीब चौबीस जो है संत साधु संत महात्मा मारे गए हैं सरकार में।
जी। अच्छा, धर्म विशेष की राजनीति भी बहुत देखने को मिलती है, धर्म हो समुदाय हो, तो यूपी में ऐसी राजनीति देखने को मिलती है।
और ये बाबा कहते हैं फर्जी थोप दो।
तो सपा किस राजनीति को लेकर चल रही है, कैसी राजनीति कर रही है सपा?
देखो सपा जो है धर्म की नहीं, सपा जो है विकास की राजनीति करती है और जो है हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना।
जी।
हिंदी है मोता नहीं हिंदुस्तान हमारा, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, इस जज्बे के साथ सपा राजनीति करती है। और ये जो फर्जी कहते हैं सबका साथ सबका विकास और सबका साथ, अरे सबका साथ नहीं, केवल जो है ये केवल केवल अपराधियों का साथ, बड़े अडानी अंबानी का साथ, बड़े बड़े पूंजीपतियों का साथ और भ्रष्टाचारियों का साथ, यही है भाजपा का काम।
जी अच्छा, लखीमपुर जो मामला इस वक्त सबसे ज्यादा गरमा रहा है और सारा विपक्ष उसका समर्थन कर रहा है, पीड़ितों से मिलना चाहता है, तो अब सपा किस तरह से आगे बढ़ेगी?
देखिए, samajwadi party जिस दिन घटना हुई उसी दिन से आंदोलन कर रही है।
जी।
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को लखीमपुर खीरी जाने से जबरदस्ती रोका गया, उनको हिरासत में लिया गया और samajwadi party जो है, हम लोग जो है जिलों स्तर जिलों जिलों स्तर पर भी हम लोग किसानों के समर्थन में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। और निश्चित तौर पर जब तक जो है जो जो गृह राज्य मंत्री मिश्रा जी हैं, अजय कुमार मिश्रा और टोनी मिश्रा को बर्खास्त नहीं किया जाता है, उनके खिलाफ एफ I R करके, उनके बेटे के खिलाफ एफ I R करके जेल नहीं भेजा जाता है, तब तक samajwadi party जो है आंदोलन करेगी, आवाज उठाएगी।
जी जी। शिव प्रताप जी, एक गोरखपुर का अभी कुछ दिन पहले मामला उठा था जहां पे पुलिस वालों की गुंडई देखने को मिली थी, तो इस तरह की जो प्रशासन की कार्यवाही चल रही है, प्रशासन जिस तरह से काम कर रही है, उस पर क्या कहेंगे? अगर सरकार बनती है तो पुलिस वालों का रवैया कैसे बदला जाएगा?
देखिए, सरकार बदलते ही पुलिस का रवैया भी बदल जाएगा। जब जो है शासन सत्ता, चूंकि हम मंत्री रहे हैं, जब जो मुखिया है वो जैसा चाहेगा वैसा पुलिस काम करेगी।
जी। जी।
सरकार जो है चाह रही है, सरकार जो है अपराधियों का सर चल रही है, क्योंकि सरकार पुलिस के बदौलत, अभी आपने देखा जो ब्लॉक प्रमुख चुनाव हुआ था, जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाव हुआ था, लखीमपुर खीरी में ही एक महिला के साथ चीरहरण किया गया था जब पर्चा दाखिल करने जा रही थी, तो पुलिस के बदौलत, डी एम एस पी के बदौलत इन्होंने जिला पंचायत अध्यक्ष और ब्लॉक प्रमुख का चुनाव जीता और जनता और जो है कलम पे ताला लगाने का काम पुलिस का सहारा ले।
जी।
तो पुलिस वाले जब वो ये काम उन्होंने आपको फ्री में जिता दिया, जिला पंचायत अध्यक्ष बना दिया, आपके पास वोट थे ही नहीं। जब जिला पंचायत सदस्य चुनाव हुआ तो सबसे ज्यादा samajwadi party ने जीता। बलरामपुर जनपद में चालीस में से पांच सीट जो है भाजपा जीती है और सोलह सीट samajwadi party जीती थी। तो इसी प्रकार पूरे प्रदेश में बी डी सी और जिला पंचायत सदस्य सबसे ज्यादा सपा के जीते और इनके सब अध्यक्ष हो गए, इन्हीं पुलिस के सहारे, एस पी डी एम के सहारे, तो वो गलत काम करेंगे ही।
जी। जी।
जब आपने जो है गलत काम लिया है उनसे, आप ही ने सिखाया है गलत काम करना, आप ही ने जो है बलात्कार करना सिखाया आपके विधायक जो है सेंगर ने, आप ही के लोगों ने जो है जबरदस्ती जो है चुनाव जिताने का काम किया है, पुलिस ने किया है, तो होगा ही। तब जो है जब ये कहावत है सैया भय कोतवाल अब डर काहे का, तो जो है जब जब उनसे गलत काम किया जा रहा है, लिया जा रहा है, तो वो करेंगे ही।
जी।
और ये निश्चित तौर पर सरकार आएगी, सजा दिलाया जाएगा जिन्होंने फर्जी इनकाउंटर किया है, चाहे वो गोरखपुर में व्यापारी की हत्या किया हो या एक पाटीदार कप्तान एस पी थे, उन्होंने वसूली को लेकर एक एक जो है त्रिपाठी मजबूर कर दिया, उसकी हत्या हो गई।
जी। जी।
तो इस तरीके से पूरे प्रदेश में जो रक्षक है वही भक्षक बन गया है। सत्ता के संरक्षण में, सत्ता के संरक्षण में आज चारों तरफ लूट खसोट हो रहा है और जो अपराधी है उन, उन्होंने लगता है उन्होंने सरकार को बंधक बना लिया है।
जी, तो जनता अगर चाहेगी तो परिवर्तन आएगा, और परिवर्तन आएगा तो सबसे बड़ा परिवर्तन क्या होगा?
देखिए, परिवर्तन जब सरकार आई, परिवर्तन हर क्षेत्र में होगा।
जी।
लोग जो है सर उठाकर सीना तान के चलेंगे, हमारे गरीब, हमारी महिलाएं की सुरक्षा होगी और बच्चों को रोजगार मिलेगा, अच्छी शिक्षा मिलेगी, जनता को अच्छा स्वास्थ्य व्यवस्था दिया जाएगा, जो हमने पहले दिया उसको और अच्छा किया जाएगा, एजुकेशन सिस्टम को ठीक किया जाएगा।
जी। जी।
और जो है जो हमारे विकास काम है, सड़क पुल है, जो सड़कें जर्जर हो गई है, गड्ढा गड्ढा हो गई, उसको ठीक किया जाएगा। और हमारे जो व्यापारियों से वसूली हो रही नहीं, करप्शन
करप्शन के बारे में क्या कहेंगे? जी, करप्शन जो इतना बढ़ता जा रहा है।
नहीं, जब हम करप्ट होंगे तो तंत्र भी करप्ट होगा।
जी।
जब ऊपर बैठे लोग, देखिए गंगा जो है जब हिमालय से निकलती है, जब वहीं गंदगी होगी तभी जो है यहाँ पर गंदगी गंदा गंगा गंदी आएगी, पानी गंदा होगा।
जी। जी। जी।
तो ये सरकार ही भ्रष्ट है, तो नीचे तक भ्रष्टाचार है।
शिव प्रताप जी, जब सरकार बदलती है तो कई घोटाले सामने आते हैं, तो क्या उम्मीद है, क्या bjp सरकार जिसने कई घोटालों का खुलासा किया है, तो क्या उसमें भी कोई घोटाला निकल सकता है?
देखिए, bjp सरकार ने केवल हवा हवाई घोटाले, रिवर फ्रंट घोटाला, फलाना घोटाला, कोई घोटाले में कोई सजा मिली, चार्जशीट दाखिल हुआ?
जी।
ये सब फर्जी केवल जुमलेबाजी, सरकार को बदनाम कर लिए जनता समझ गई है। भ्रष्टाचार ये कर रहे हैं, सड़कों के गड्ढा मुझ के नाम पे हजारों करोड़ रुपया इन्होंने लूटा है। सारा जो है इन्होंने कोरोना काल में इंजेक्शन के नाम पे, ऑक्सीजन के नाम पे लूटा है भाजपा वालों ने, तो इन्होंने किया है।
जी।
और बताइए, मेरी चुनौती है, एक भी जांच इन्होंने किया हो जिसमें किसी को चार्जशीट किया हो, चार्जशीट किया हो या सजा दिया हो, केवल जुमलेबाजी। अब तो इनकी विदाई होने वाली है, अब तो इनकी जांच होगी, अब तो इनकी जांच होगी जिन्होंने घोटाला किया है।
जी बिल्कुल। महंगाई को लेकर क्या कहेंगे, जो चरम पर पहुंच रही है महंगाई, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, तो इस पे कैसे नियंत्रण लगाएंगे राज्य में?
देखिए, डीजल पेट्रोल जहां तक सवाल है, ये ये जो है केंद्र सरकार का मुद्दा है।
जी।
हम तो मांग कर रहे हैं केंद्र सरकार जो है मुनाफा कर रही है, ये व्यापार कर रही है। जब कच्चे के तेल का दाम दो हज़ार चौदह में जो है ज्यादा था, एक सौ छिहत्तर रुपया था पर बैरल था, तब उस समय जो है डीजल का दाम बावन था और, और पेट्रोल का दाम बासठ रुपया था।
जी।
और आज जो है आज छिहत्तर रुपया पर बैरल है लगभग।
लेकिन आज पेट्रोल दाम हंड्रेड पार कर गया, एक सौ दस तक पहुंच पहुंच सौ भी पार कर गया। डीजल का दाम जो है नब्बे पार कर गया, पंचानवे पार कर गया। रसोई गैस का सिलेंडर जो है एक हजार तक पहुंच गया है।
जी।
तो ये सरकार जो ये बतावे कि जब दो हज़ार चौदह में ये स्मृति ईरानी जी भाजपा के लोग जो जंतर मंतर में सिलेंडर लेकर जो है प्रदर्शन करते थे और, और गए उसका जो है जरिकेन लेकर पेट्रोल का जो है प्रदर्शन करते थे, आज कहाँ चले गए, सब गायब हो गए। ये जवाब दे कि जब जब कच्चे तेल का दाम कम हुआ तो कैसे बढ़ रहा है जो है तेल का दाम। आज जो है कड़वा तेल का दाम तीन सौ पार कर गया है।
जी।
तो इस तरीके से ये ये सरकार एक्साइज ड्यूटी कमाई कर रही, कहाँ जा रहा है पैसा? एक्साइज ड्यूटी इन्होंने टैक्स बढ़ा दिया, टैक्स बढ़ा दिया और जो है जो हमारे क्यों नहीं ये उसमें लगाते हैं जी एस टी, जी एस टी के पर, दायरे में लावे तो अभी देखिए तेल का दाम घट जाएगा।
जी
लेकिन सरकार बेईमान है, पूंजीपतियों को फायदा देना चाहती है। अभी कोई सरकार है कहते हैं हमारे बस की बात नहीं है।
जी।
वित्त मंत्री जी कहते हैं तेल के पेट्रोल हो और डीजल के दाम, सिलेंडर के दाम मेरे बस की बात नहीं है सरकार की। तब किस लिए सरकार बनी है, किस लिए आप पावर में आए?
जी
क्यों कब तक कोसते रहेंगे कि नेहरू जी का जो है गलती थी, कब तक कोसते रहेंगे कि मुलायम सिंह यादव की गलती है, कब तक कोसते रहेंगे विपक्षी सरकारों को? सात साल हो गया, अभी आप विपक्ष को ही कोसेंगे? जनता इसका जो है जवाब देगी।
जी बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए। इस खबर पे हमारे साथ पूर्व स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर शिव प्रताप यादव जी जुड़े थे, जिन्होंने ऐसे ऐसे सवालों का जवाब दिया है जो कि जनता जानना चाहती थी कि अगर सत्ता का परिवर्तन होता है तो सपा किस तरह से काम करेगी और कौन कौन से मुद्दों पर काम करा जाएगा सपा के कार्यकाल में। तो सपा से bjp आई है, हालांकि बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो bjp को ही पसंद कर रहे हैं, bjp के काम को पसंद कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी भी जनता है जिनका मत ये है कि कुछ बदलाव होना चाहिए, चाहे वो सत्ता के काम में हो या फिर सत्ता में परिवर्तन हो। तो परिवर्तन चाह रही है जनता। फिलहाल इस बातचीत में इतना ही। तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए prime tv.